Hello everyone and welcome to Flyhigh Tutorials. Guys, आज हम डिस्कस करेंगे digital electronics में लेक्चर नंबर 32 और इसमें हम Flip-flops के बारे में और उसी के साथ साथ Triggering Mechanism क्या होता है Flip-flops का उसके बारे में बात करेंगे। इस लेक्चर को देखने से पहले अगर अभी तक आपने इसके प्रीवियस लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो उनको आप देख लीजिए ताकि लेक्चर समझने में आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। उसी के साथ साथ जो डिफरेंट सब्जेक्ट्स पर हमारे लेक्चर्स हैं इंक्लूडिंग digital electronics, उनको आप चैनल प्लेलिस्ट में जाकर भी देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करना ना भूलें ताकि जो लेक्चर्स हैं वो आपको टाइमली मिलते रहे। और जो चैनल है हमारा नॉन टेक सब्जेक्ट से रिलेटेड फ्लाई हाई क्लासेस के नाम से, उसको भी सब्सक्राइब कर लीजिए, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो गाइस, जैसे कि आपको पता है लास्ट फ्यू लेक्चर्स में हमने लैचेस को काफ़ी डिटेल से पढ़ा है, हमने वहाँ पर काफ़ी बात की है लैचेस के बारे में। यहाँ पर हम थोड़ा सा Flip-flops का भी ओवरव्यू ले लेते हैं। वैसे मैं आपको Flip-flops के बारे में काफ़ी बेसिक चीज़ें बता चुका हूँ। तो Flip-flops का बेसिकली है क्या? फ्लिप फ्लॉप बेसिकली जो आपके हैं वो ऐसे डिवाइसेस हैं जो काफ़ी जगह आपके यूज़ होते हैं, काफ़ी पर, वैरायटी ऑफ पर्पसेस के लिए आपके Flip-flops को यूज़ किया जाता है। और अगर इनको प्रॉपर वे में कनेक्ट किया जाए तो इनको आप टेम्प्रेरी स्टोरेज के लिए भी यूज़ कर सकते हैं कि ये डेटा को टेम्प्रेरी स्टोर कर सकते हैं। उसी के साथ साथ मल्टीप्लिकेशन, डिवीज़न या काउंटिंग पर्पज़ के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि आप काउंटर में इनका इस्तेमाल देखेंगे। तो Flip-flops के बारे में मैंने आपको पहले ही भी बताया था कि Flip-flops आपके क्या हैं। ये आपके बाइस्टेबल मल्टीवाइब्रेटर्स हैं, ठीक है। और बाइस्टेबल का मतलब बताया था कि दो स्टेबल स्टेट होती हैं। तो सिंपली इनके काफ़ी टाइप होते हैं, और जैसे कि J K, D, S R T, flip flop वगैरह जिनके बारे में आगे पढ़ेंगे, तो इनको आप पहचान सकते हैं इनके इनपुट के आधार पर, या इनपुट्स को देख के आप बता सकते हैं कि ये किस टाइप का फ्लिप फ्लॉप है। लेकिन इन सब में एक चीज़ कॉमन होती है, वो होता है इनका आउटपुट, क्योंकि आपको पता है आउटपुट इनके दो और सिर्फ दो ही हो सकते हैं, वो है क्यू और एक है क्यू कॉम्प्लीमेंट, और दोनों ही एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट होते हैं, यानी कि ये जीरो है तो ये वन होगा और ये वन है तो ये जीरो होगा। ये इन सभी Flip-flops में आपके कॉमन होता है। अब Flip-flops जो है एक आपका एमसीक्यू के लिए क्वेश्चन बन सकता है कि फ्लिप फ्लॉप जो है वो आपके सिंक्रोनस बाइस्टेबल डिवाइसेस हैं। ये कभी-कभी आ जाता है आपका, तो ध्यान रखना है आपको, सिंक्रोनस बाइस्टेबल डिवाइसेस हैं आपके फ्लिप फ्लॉप। अब बाइस्टेबल का मतलब तो आप समझ गए हैं कि दो स्टेबल स्टेट्स हैं। अब सिंक्रोनस का मतलब क्या है? सिंक्रोनस का मतलब आप समझ लीजिए कि सपोज कीजिए आपका कोई ट्रिगरिंग इनपुट है, जैसे कि लास्ट केस में मैंने लैच के केस में आपको इनेबल बताया था, तो अगर कोई आपका ट्रिगरिंग इनपुट है जिसे आप सिंपली कह सकते हैं कोई क्लॉक है, तो क्लॉक के किसी भी स्पेसिफिक पॉइंट पर अगर आपका आउटपुट या फिर स्टेट चेंज हो रहा है तो हम कहेंगे कि जो आपका चेंज हो रहा है आउटपुट में वो है आपका सिंक्रोनाइजेशन ऑफ क्लॉक, यानी कि क्लॉक के साथ में हमने सिंक्रोनाइज किया हुआ है आपके आउटपुट को। आउटपुट तभी चेंज होगा जब उस क्लॉक का कोई स्पेसिफिक पॉइंट आ जाएगा। ये आपको आगे थोड़ा सा और बेहतर तरीके से मैं क्लियर कर दूंगा। लास्ट लेक्चर में मैंने आपको बताया भी था कि एक कॉन्सेप्ट वो था आपका level triggering का। तो level triggering में मैंने आपको बताया था कि आपका आउटपुट या स्टेट कब चेंज हो रहा था, जब आपका इनेबल हाई था सिर्फ, यानी कि जब हाई होगा तभी आपका स्टेट चेंज होगा। तो सिर्फ इस स्पेसिफिक पॉइंट पर, इन स्पेसिफिक पॉइंट्स पर ही आपका स्टेट चेंज होगा। और अगर ये होगा यानी कि सिर्फ लो हो, ठीक है, तो यहाँ पर कुछ भी फर्क नहीं पड़ेगा। तो ये मैं आपको ऑलरेडी काफी डिटेल में पिछले भी बता चुका हूँ। अब यहाँ पर कुछ और टर्म्स को भी हम समझेंगे। level triggering को मैंने ऑलरेडी बता दिया है, तो एक मैकेनिज्म वो भी है ट्रिगरिंग का। उसी के साथ साथ अब हम पढ़ेंगे यहाँ पर एज ट्रिगर्ड के बारे में, ठीक है। एज ट्रिगर्ड, तो एज ट्रिगर्ड क्या है? अब सिंपल है, ये भी आप समझ जाएंगे कि ये सपोज कीजिए आपकी क्लॉक पल्स की ट्रांजिशन है, क्लॉक पल्स की ये ट्रांजिशन है, ये आपका जीरो वोल्ट पर है और ये आपका फाइव वोल्ट पर है, या इन सिंपल आप कह लें लॉजिक जीरो पर है और ये लॉजिक वन पर है। कॉन्सेप्ट आपको नहीं भूलना है जो मैं स्टार्टिंग से आपको बताता आ रहा हूँ। तो एज ट्रिगर्ड का मतलब क्या है आपका? एज ट्रिगर्ड का मतलब है कि Flip-flop का जो स्टेट है वो चेंज होगा या तो पॉजिटिव एज पर, यानी कि राइजिंग एज पर। पॉजिटिव एज क्या है? तो आप यहाँ पे देखेंगे ये राइजिंग एज है आपका, ये पॉजिटिव एज है, इसे हम कहते हैं पॉजिटिव एज। पॉजिटिव एज या राइजिंग एज क्यों कह रहे हैं कि आप यहाँ पे देखेंगे तो जीरो से फाइव वोल्ट की तरफ जा रहा है, राइज हो रहा है, ठीक है, तो ये पॉजिटिव एज है। तो इस केस में Flip-flop का जो स्टेट है वो सिर्फ जितने भी आपके पॉजिटिव एजेस हैं उन्हीं पर चेंज होगा। जैसे पहला पॉजिटिव एज ये है, दूसरा ये हो सकता है, एंड सो ऑन, इसी तरीके तीसरा ये हो सकता है। तो ये आपको समझ लेना है। उसी के साथ साथ या फिर आपका जो स्टेट है वो चेंज हो सकता है नेगेटिव एज पर भी। और नेगेटिव एज क्या है? तो आप नेगेटिव एज यहाँ पर देखेंगे तो ये नेगेटिव एज है, ये नेगेटिव एज या इसको हम कहते हैं फॉलिंग एज भी, नेगेटिव एज या फिर फॉलिंग एज।
आपका जो स्टेट है वो या तो नेगेटिव एज या फॉलिंग एज पर चेंज होगा या फिर पॉजिटिव एज और राइजिंग एज पर चेंज होगा। तो नेगेटिव एज एक ये है आपका, उसी के साथ ये है, तो यहाँ पर ये आपका स्टेट में चेंज होगा। ठीक है, जब तो ये आपको आई होप क्लियर हुआ होगा। अब उसी के साथ साथ जो क्लॉक पल्स है आपकी वो पॉजिटिव भी हो सकती है और नेगेटिव भी हो सकती है। और पल्स के मैंने यहाँ पर भी आपको जैसे कि दिखा दिए हैं, दो ट्रांजिशन होते हैं। दो ट्रांजिशन कौन कौन से हैं, या तो जीरो से वन है या फिर वन से जीरो है। ठीक है, अब पॉजिटिव, पॉजिटिव जो ट्रांजिशन है उसी को हम कहते हैं पॉजिटिव एज और नेगेटिव ट्रांजिशन को हम कहते हैं नेगेटिव एज। ठीक है, तो जो भी पॉजिटिव एज के कारण या फिर नेगेटिव एज के कारण जो भी ट्रांजिशन होता है या जो भी रिस्पॉन्ड करता है उसी को हम Edge triggering कहते हैं। ठीक है, ये सिंपली आपको क्लियर हुआ होगा। तो हम यहाँ पे देखिए कि हम बात करते हैं पॉजिटिव एज के कारण किस तरीके से आपके स्टेट्स चेंज होते हैं। तो ये सिंपली आपकी क्लॉक पल्स हम ड्रॉ कर देते हैं। तो जो पॉजिटिव एज है वो ये है, तो यहीं पर आपका जो स्टेट्स हैं वो चेंज होंगे। अब ये है आपकी क्लॉक पल्स। आउटपुट कैसे चेंज होगा, तो अगर ये आपकी आउटपुट है जिसे क्यू कहते हैं, तो यहाँ तक ये डाउन है, लेकिन जैसे ही आपका ये फर्स्ट राइजिंग एज आया है तो यहाँ पर हाई हो जाएगा। और कब तक हाई रहेगा, जब तक कि आपका ये सेकंड वाला जो, अ, पॉजिटिव एज है जब तक ना आ जाए। और जैसे ही ये सेकंड वाला पॉजिटिव एज आएगा तो ये फिर से डाउन हो जाएगा, यानी कि लो हो जाएगा। उसी के साथ साथ ये लो कब तक रहेगा, जब तक दू-, दूसरा ये आपका राइजिंग एज नहीं आ जाता है, फिर हाई हो जाएगा, एंड सो ऑन। इसी तरीके से आप ड्रॉ कर सकते हैं। तो आपने देख लिया कि आउटपुट किस तरीके से चेंज हो रहा है, या इसे हम कहते हैं पॉजिटिव एज ट्रिगर्ड। उसी के साथ साथ नेगेटिव एज ट्रिगर्ड के केस में क्या होगा, तो नेगेटिव एज के ट्रिगर, नेगेटिव एज ट्रिगर्ड में भी सिमिलर ही एक केस होगा, जब आपका फॉलिंग एज आएगा। तो ये आपकी मैंने ड्रॉ कर दी है क्लॉक। ठीक है, तो आप यहाँ पर देखेंगे ये सारे के सारे आपके नेगेटिव एज है या फिर फॉलिंग एज है। तो आपका जो स्टेट है वो इन्हीं पर चेंज होगा, यानी कि यहाँ पर आप आउटपुट को देखेंगे, इसको हम क्यू से डिनोट कर रहे हैं, तो यहाँ तक लो है, लेकिन जैसे ही ये फर्स्ट आपका जो ये फर्स्ट, अ, फॉलिंग एज आ रहा है यहाँ पर ये हाई हो जाएगा। और कब तक हाई रहेगा, जब तक कि दूसरा फॉलिंग एज ना आ जाए। अभी दूसरा फॉलिंग एज आ रहा है तो यहाँ पर फिर से डाउन हो जाएगा। उसी के साथ साथ फिर ये अगेन आ गया है आपका फॉलिंग एज, फिर से हाई हो जाएगा और फिर से ये डाउन हो जाएगा। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं, समझना बहुत आसान है कि नेगेटिव एज ट्रिगर्ड क्या होता है और पॉजिटिव एज ट्रिगर्ड क्या होता है। तो इसी के अकॉर्डिंग जो है वो Flip-flop का स्टेट चेंज होता रहता है। अब बेसिकली तीन टाइप के एज ट्रिगर्ड Flip-flops होते हैं।
ठीक है, तीन टाइप के एज ट्रिगर्ड Flip-flops होते हैं। एक है आपका एस आर, फिर डी और जे के। इनके बारे में हम डिटेल में आगे पढ़ेंगे। अब मैं आपको यहाँ पर लॉजिक सिंबल्स बता देता हूँ कि लॉजिक सिंबल क्या होंगे एज ट्रिगर्ड के कोई इसमें पॉजिटिव एज ट्रिगर्ड का क्या होगा और नेगेटिव एज ट्रिगर्ड के जो लॉजिक सिंबल हैं वो क्या होंगे। तो ये एस आर के केस के लिए मैं बना रहा हूँ। तो यहाँ पर एक एस होगा और एक आर होगा, उसी के साथ साथ यहाँ पर एक क्लॉक सिग्नल भी होगा जिसे हम, जिसके साथ में हम सिंक्रोनाइज कर रहे हैं, जिसके बारे में हमने पढ़ा है, और दो ही आउटपुट होंगे, एक क्यू होगा और एक क्यू बार होगा। तो ये क्या है, लॉजिक सिंबल है आपका पॉजिटिव एज ट्रिगर्ड का। उसी के साथ साथ negative edge ट्रिगर्ड का भी लॉजिक सिंबल आपको बता देता हूँ। तो ध्यान रखना है, दोनों में फर्क समझना है आपको, वो क्या होगा। तो एस और आर दो इनपुट्स होंगे सेम जैसे कि हमने इसमें ड्रॉ किए हैं, और दो ही आउटपुट होंगे आपकी, यानी कि क्यू और क्यू कॉम्प्लीमेंट। लेकिन यहाँ पर जो क्लॉक होगी उसके केस में आपको ध्यान रखना है कि एक बबल आएगा स्टार्टिंग में, इस तरीके से ये इसका लॉजिक सिंबल है। दोनों में डिफरेंस समझ गए, यहाँ पर बबल नहीं है और यहाँ पर बबल है, तो इसीलिए इसको हम कहेंगे negative edge triggered. दोनों में डिफरेंस आप समझ गए होंगे। एक बार मैं आपको ओवरव्यू बता देता हूँ। इसमें जब आपका पॉजिटिव एज होगा यानी कि राइजिंग एज होगा, आपका जो स्टेट है तभी चेंज होगा। यहाँ पर जब नेगेटिव एज होगा या फॉलिंग एज होगा, स्टेट में चेंज तभी आएगा। बहुत आसान है, लेकिन कॉन्सेप्ट अगर आपने क्लियर कर लिए हैं तो आगे के लेक्चर्स आपके लिए बहुत ही आसान होने वाले हैं। तो मुझे बताइए कि आपको ये लेक्चर कैसा लगा। अगर पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कीजिए, आपके लाइक करने से हमारा मोटिवेशन बढ़ता है, और उसके साथ शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ में जिनके लिए आप समझते हैं कि लेक्चर इंपॉर्टेंट हो सकता है। Facebook Page को लाइक कीजिए, ट्विटर पर फॉलो कीजिए, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं। इन वीडियोज़ को चेकआउट कर लीजिए और सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी का समय शुभ रहे। Thank you very much.